कहीं Trump है, कहीं Boris है, कहीं Moodi है अरे Moodi सुन आपका परचेप दुनिया में मोदी से नहीं है अमीरका में Trump के सामने वहाँ की संसत का cutter कहता है कि आप गाली और नहरू के दिश्ट से आए उस दिल तुमको समझना चाहिए कि आप कल्पना कर सकते हैं हिंदुस्तान में कि लोगों को पीट पीट के माला जा रहा है यानि इस देश के अंदर किसने यह अधिकार दिया कि नियाए आप करेंगे नियाए के लिए नियाला है लेकिन आज सरकार महिमा मंदित कर रही है उनको इस देश को गाली के विचारों के विप्रीच चलाने की कोशिश हो और क्या खरें साब इस देश का ग्रह मंत्री यह भूल जाता है कि इस कुर्सी पर पटेल बैठे थे पटेल बैठे थे लगनशीर है हमारा ग्रह मंत्री लेकिन तथ्यहीन और विवेखीन विशलेशणों से देश में कहता है नहरू को रोज बोल रहे हो घबड़ाओ मत्रीच यह खोल जो है न तीन सो सत्तर का खोल पीट रहा है यह आदमी चाँचट में चाँचट के पहले कहा जाता था प्रधान मंत्री सद्रे रियासत तीन सो सत्तर का मतलब यही था सादिक जब थे प्रधान मंत्री तो कॉंग्रेस के राज में वो खतम हो गया और मुख्य मंत्री और गवर्नर हो गया तीर बावन में चुना हुआ है तीरपन से सारे टेक्सेस कश्मीर में लगते हैं और जहां तक जैपूर में भी जोहरी बाजार में कुछ लोग कह रहे होंगे कि हम भी जाएंगे कश्मीर में जमीन खरीदेंगे दस गच खरीदने की हैसियत नहीं है क्यों? अरे साह सुन लो मोधी सुन लो हम भी देखेंगे कि तुम्हारी हैसियत अगर है तो 35 ए हटा कर दिखा देना जाए क्यों? कि ये कॉंग्रेस का बनाया हुआ कानून नहीं है ये मुसल्मानों की लडाई नहीं है ये जो डोगरा लोग थे उन्होंने 27 में लडाई लड़ी 21 आदमी शहिद हुए और तब हरी सिंग जी ने वो कानून बनाया था दो कानून बना एक 1927 में और 1932 में क्या कानून? कि बाहर के लोग यहां नहीं आ सकते जमीन नहीं ले सकते क्यों? कि ये पंजाब के लोग जा रहे थे और अंग्रेज उस समय चाहता था कि कश्मीर के अंदर उसको जगे मिल जाए और हरी सिंग जी नहीं चाहते थे कि अंग्रेज यहां आ जाए इसलिए वो कानून बनाता और शाह नागा लेंड में एक गज जमीन लेके बता दो और मैं आपको बताना चाहता हूँ नागा लेंड मीजो राम अदुना चल इन जगे आप बिना पर्मिट के नहीं जा सकते हैं लेकिन कश्मीर में तो जाते हैं ना जितने सरकारी आफिस हैं किसकी जमीन पर बने हैं कश्मीर की जमीन पर बने हैं शुनाव कौन कराता है चुनाव आयोग कराता है सिच्छा कौन देखता है वहाँ यूजिसी देखता है तो फिर कौन सा तीन सो सत्तर है भाई और मैं बताता हूँ कि मैं वहाँ का इंचास था पहले उन्होंने पंचायद का चुनाव करा लिया था जिसमें कोई अधिकार नहीं थे राहुल जी ने कहा कि इन पंचायद के लोगों को अधिकार मिलना चाहिए मैंने अपने पार्टी के लोगों से कहा मंत्रियों से कुछ भी हो जाए 73-74 अमेंडमेंट हम यहाँ पर लाएंगे सरकार गिरने की नोबत आई सर्फ हमने एक समझोता किया और वो 73-74 अमेंडमेंट की जगए कश्मीर पंचायद एक्ट लागों जिस पंचायद जितने प्रावधान 73-74 के हैं जो राजस्थान में लागों है वो सारे प्रावधान कश्मीर में लागों है अरे भाई साह क्या है 370 यह सर्फ से 970 रहते रहते हमने लागों किया लेकिन इस देश के अंदर जो इशू है वो इशू यह है कि इस देश में असामती रहेगी की नहीं रहेगी गांधी सिर्फ एक राजनेतिक नेता नहीं थे इस दुनिया का सबसे बड़ा सामाजिक परिवर्तन का कोई ओजार था अगर तो वो कॉंग्रेस पारटी गांधी के नेतरित में थी मित्रों आपको भी सोचो क्योंकि आप जोना सोचो क्या समाज था इस राजस्थान के अंदर ही कितने राज थे जिसको आज हम राजस्थान कहते हैं और हर राज में अलग अलग कानून था ऐसे कानून को खटा करके और फिर लड़ना मामूली बात नहीं थी सती प्रथा थी छुआ छूँद था कौन सा ऐसी कुरीतिया नहीं थी तो गान्धी इस देश में नहीं दुनिया में उनसे बड़ा सामाजिक परिवर्तन का कोई नेता नहीं हुआ है जिसने सामाजिक परिवर्तन और राजनेतिक परिवर्तन किया हो कॉंग्रेस जनो ये आपके लिए गौरव का विश्य होना चाहिए अभिमान का विश्य होना चाहिए वो चुडा रहे हैं गान्धी जी की जो एनक था न गोलवला वो भी उन्होंने खरीदा था लंदन से और जब उन्होंने विदेशी चीजों का त्याग किया तो उसको अभी त्याग कर दिया प्रिशी को दिया था मैं नाम भूल रहा हूं को यह मुस्लिम थे नवाद साब उनको दिया था लेकिन यह दिल्ली वाला जो पैठा है उसको अच्छपा लगा रहा है स्वक्षता से मोधि सुन यह एनक महत्वपूर्ण नहीं है महत्वपूर्ण यह है कि किन नजरों पर यह लगा हुआ है तुम पटेल को लेकर रखते हो एक बात और बता दूँ मैं आज आपको कई चीजें बताना चाहता था दो मिनट खाली एक लोग चलाते हैं कि नहरों में और पटेल में गड़ बढ़ था तीसो सत्तर भी जब लगा था और यह जो बोलता है भाशन करता है वो ओह प्रोविजनल हटाने में सत्तर साल लग गया वो इसलिए प्रोविजनल लिखा गया था कि नहरों जी नहीं चाहती थे लेकिन हरी सिंग्जी ने कहा था कि भाई अब यह सेंटिमेंटल इशू है इसको क्या करें आगे कतम कर लिजेगा इसलिए प्रोविजन था अई यह ना समझ भाशन करता है कि हमने वो प्रोविजन हटाने में हमने सत्तर साल लिए लगा दिया तो कहते हैं पटेल अरे तुम गुजराती होगे लेकिन तुम पटेल के वारिस नहीं हो सकते हैं और मैं चाहूंगा मान्नी मुख्यमंत्री जी से अध्यक जी से भी और आप से भी कि चुन्नी भाई बैद्य की एक किताब है इतनी पतली गांधी की हत्या का सच दस रुपे की भी शायद नहीं होगे उसको पढ़ लो और अपने आप एक एक घटना आपके सामने आजाएगी तो आज मैं मोदी जी को कहना चाहता हूं बीजेपी के लोगों को कहना चाहता हूं कि भाई गांधी जी नहरू को जी को बड़ा प्यार करते थे अपना बेटा समान मांते थे और एक वागिया सुन लीजे क्योंकि जो गांधी जी थे वो मोती लाज जी के मित्र थे गांधी नहरू के मित्र नहीं थे जवाहर लाज जी के मित्र नहीं थे तो जवाहर लाज जी को जेल हो गया गांधी जी आनन भावन में ठेहरे हुए थे चार पांच बजे सुबे का वाक्या था मोती लाज जी के लिए एक जीवन में भी पहला दूसरा अन्भाव था कि बेटा जेल चला गया तो वो जार तहर रहे थे सबेरे का बख़ा चार बजा होगा या पांच बजा तो उन्होंने जिस कमरे में सोए थे गांधी जी उस खिड़की से देखा कि गांधी जी तख़त पर नहीं है तो एक आद बार सोचे कि बातरूम अगरे गए होंगे फिर टेल के आए देखे कि गांधी जी नहीं है तो उन्होंने दर्वाजा थोड़ा सा ऐसे किया देखा गांधी जी जमीन में सो रहे हैं तो उन्होंने हिलाया कि आप क्यों ऐसे जमीन में क्यों सो रहे हैं तुन्होंने कहा कि जवारलाल जेल में सो रहा होगा उसको तकलीफ हो रही होगी इसलिए मैं यहां सो खुद पटेल ने कहा पटेल जी की उमर जानते हैं पटेल सहाब कौन हमारे वाले पटेल दिली वाले नहीं सरदार पटेल च्छे साल छोटे थे किस से गांधी जी से और जवाहला जी कितने छोटे थे बीश साल तो खुद पटेल ने कहा है उस समय भी एक आनाफुशी शुरू हुई तो पटेल ने खुद कहा अरे बताओ कि अगर कोई आदमी अपना वारिस बनाता है तो बेटे को बनाता है कि भाई को बनाता है मैं उनका भाई हूँ और वो उनका आगे के लिए खुद कहनी ने कहा है कि पटेल ने कभी भी मुझसे असमती नहीं जाहिर की जवाहला ने एक नहीं अनेकों बार जाहिर असमती जाहिर की है लेकिन मैं जानता हूँ कि देश को आगे ले जाने के लिए जवाहर जवाहर जैसे नौजवानों की आवशचता है देश को और अन्त में मजाक में लिखा है उन्होंने कि अगर जब मैं नहीं रहूंगा तो जिन बिंदूओं पर असमती है वो भी नहीं रहेंगे ला अंत में मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ एक बात और नहरू जी हमारे अविनाश जी भी महरास से हैं आज नहरू जी के त्याक की बात हो रही है कौन कर रहा है ये जेल में रहके जो आया है और जेल में तो हम भी रहे हैं लेकिन पाकिट मारी में या मर्डर या बलादकार में नहीं रहें आप रहान में नहीं रहें और वो नहरू जी पर बात कर रहा है आप और हम ये देखिए राजियू जी की तस्वीर है इनका जनम कहा हुआ था जैपुर में कहा हुआ था यह नहीं राजियु जी का बंबई में हुआ था यह क्यों इनका जनम हुआ था बंबई में इनका परिवार तो इलहाबाद में रहता था इतनी बड़ी कोठी थी जानते हैं इंदरा जी जब पेट से थी उस समय मा जेल में इंदरा जी की बुआ जेल में इंदरा जी के दादा जेल में और इंदरा जी के पिता जेल में कोई नहीं था कि वहाँ पर इंदरा जी की देखभाल कोई कर सकता हूँ तो इनकी दूसरी बुवा किसना हटी सिंग बंबई रहती थी इसलिए उनको बंबई भेज दिया गया और वहाँ इसलिए राजीव जी का जैनम तो यानि जिस परिवार का एक-एक सदस जेहल में हो वो आज बात उठा रहा है नहरू जी की और नहरू जी और राजीव जी की पहली मुलाकात 19 दिन के बाद नहरू जी को जेल में दिखाने के लिए ले गई थी इसलिए नकली लोग आपाद काल का नाम लेते हैं क्या है कस्वीर में आज गांधी इसलिए जरूरी है कि आज पचास दिन हो गया है लोग घरों में बंद हैं क्या ये गांधी के मुल्क नीती है क्या उनको अधिकार नहीं है हमने प्यार से जीता था इसलिए हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि हे गांधी के वारिसों आज आपकी विरासत पर उंगली उठ रही है आज आपका ये सबसे बड़ा करतब है क्यों ठड़े हो और ये जो चुनोती मिल रही है उन लोगों के द्वारा जो गांधी की हत्या के बाद मिठाई बा हमें यही 150 वर्ष का संकल्प और हमारा आपका होना चाहिए हमें ज्यादा समय दिया इसके लिए धन्यवाद